हेलो डियर स्टूडेंट पहला असी गुर्द्याल सेंग जी दी रचना नावल मडी दा दीवा दे कांट नंबर ग्यारा दे पेज नंबर 79 तो लेके 81 तक रीडिंग कर चुक्के हां अते अज असी पेज नंबर 82 ते 83 दी रीडिंग करनी है पर सब तो पहला मैं तो हानू पेज नंबर 79 तो लेके 81 तक जो असी पढ़ चुक्के हां उसे संभन्दी संखेव विज जानकारी देवा गी उकके बेटा कांड 11 साड़ी आई एससी बोड वल्लो प्रवानित पुस्तक नावल मडी दा दीवा विच्चों लिया गया है जो के गुर्ध्याल सिंख जी दी शाह का रचना है इस कांड दा संभन्ध नंदी दी मौत नाल है असल विच जो दों सूटी दे मुहों नंदी दे करबनी ठोले दी मडी दी गल सारे वेड़े विच फैल गई तान लोका ने इस बारे तरा तरा दिया गल्ला कीतियां उस देन तो बाद जक्सीर साथ ताठ देन मंजी ते प्यार रहा पहला ता नंदी चार पांच देन उसनू ठंडा तता दिन दी रही ते फिर ओह आप वी मंजी ते डिग पई नंदी दी अजही हालत वेख के जक्सीर नू यकीन हो गया के होण ओह उठन वाली नहीं है ते एक रात जक्सीर दी जद आख खुली ता उसनू नंदी दी मंजी खाली जापी जदों ओह ओठ के बाहर आया ता उसने वेख्या के नंदी लुंजिया वांग हाथ पैर कडीस दी होई ठोले दी मडी वाल जा रही सी ते अचानक उसनी साहो साहोई दी तौन एक पासे नू लुड़क गई इस उपरंत जगसीर ने नंदी नू मंजी ते लम्मे पाके उसने मुँ कोसा पाणी पाया पर उसनू कोई सुर्थ ना आई उस समेच जगसीर ने एक वारी देरे वाले साधनू बुलाउन बारे सोचया पर फिर ओह देरे वाले साधनू बुलाउन लई ना गया क्योंके उसने सोचिया के जेकर नंदी ने अग्गे पिछे मरना ही है तां उसनू होर दुखी करके क्यों मारना है कोज समय बाद उसनू नंदी दे साधी एक अजीब अवाज सुनाई दिती ते जदो उसने उसनिया नबजां टोहियां तां उसने टंगने तो जुली लाके हेठा सोच दिती ते उस उपर नंदी दी लोथ नू लम्मे पाद दिता अते आप खेश दी बुकल मार के उस दी लोथ दे कोल बैठ किया उसनो एस तरह बैठे बैठे ही लोई पाठ पई फिर सबतो बहलां उसने नंदी दी मौत सम्बंदी वेहडे दिया एक दो सियाणिया आरता ते बन्दयानों दस्या ते आप तरम्सिंग दे कर चला गया जदों उसने तरम सिंग नू नंदी दी मौत बारे दस्या ता उसने जिकसीर नू दिलासा दित्ता पर उसता मानवी डोल गया जदों ओह दोमी जिकसीर दे कार आय ता उस समय वेहडे दे खासे तीमिया ते बंदे इकठे बैठे होय सन इस तो बाद सूटी ने जिकसीर कोलो नंदी नू नू हा के पौण वाले कपड़े मंगे तब जिकसीर ने लकड़ दे संदूक विच्चों एक गठड़ी काटके दे दित्ती जेस वेच तेन कपड़े खंबनी ते खफंड सी ओके बेटा इथे तक पहला असी रीडिंग कर चुके हैं अते हो नेक्स्ट पेज नंबर 82 तो रीडिंग शुरू करनी है पर सब तो पहला असी पेज नंबर 82 दे ओक्खे शब्दां दे अर्थ डिसकस करांगे ठीक है येस बेटा फर्स्ट वर्ड है मुहांदरा शकल किया होंसला खार इर्खा नेक्स्ट वर्ड है कुन्ने सुबा निग्गे सुबा ठीक हादा नारा मार गया हादा नारा मारना अफसोस करना द्रेग दोख बखेडा कलेश काठी काठी दार थे सरीर ठीक है हुण इस तो बाद असी पेज नंबर 82 दी रीडिंग शुरू करनी है पेज नंबर 82 ता जो फस्ट पैरा है उस तिया दो लाइना पेज नंबर 81 ते हन ठीके जिकसीर पालक संदूक कोल खडोता रहा ते फिर ओधे अंदरों जे में कोई होरी बंदा बोलया बेबे मेरा लीडा लगता हुन देखो बेटा जदो जिकसीर नंदी दे अंतिम संसकार ली सूटी नू सारियां चीचा पातिन कपड़े खमणी ते खफ़न दे दिन्दा है ता उस समय ओस संदूक दे कोली खड़ा रहन्दा है ते सोचदा है के नंदी अपने अंतिम समय ली ता सारा परबंद कर गई स पर उसते खफ़न दा परबंद कौन करेगा ठीके नेक्स देखो ते ओह ओते संदूक कोल बह गया ओह दा चेहरा एक बहो रंगा पेत बाण गया एक रंग ओह दे होठा उतते ओपरी मुसकान दासी दुज्जा रंग ओह दियां अख़्ा विच सोग दे उदासी दासी ते त पिज्जा रंग ओह दे आलने दे तीलियां मांग उल्जे रुखे चेहरे उत्ते सी अग्गे दे हनेरे दा रंग ठीक है हुण इथे देखो बेटा इथे दस्या गया है कि जिक्सीर जदो संदूक दे कोल बैठा आया सी ता उस समयों सोचा में चुड़ो बगया सी उसता च चेहरा जेवें बहुरंगा पेत बन गया पाव के उसते चेहरे ते कई रंग नजरा आ रहे सन जेवें एक रंग उसते होठा पाव बुल्ला ते एक ओपरी मुस्कान दा सी एक खुशी दा सी पर उसतियां अक्खा मिच उदासी भी नजरा रहे सी नेक्स देखो लिखे आलने दे तीलियां मांग उल्जे रुखे चेहरे उत्ते सी ठीके ते तीसरा रंग उसते मान विच पैदा होई उल्जें दा सी जिवें के एक आलने दे तीलियां दा ताना बाना उल्जें दा है उसी तरह उसती जिंदगी वी उल्जी होई सी अते उसनु आपनी जिंदगी विच और वालियां मुश्कलां दिखाई दे रहीयां सन ठीके नेक्स देखो ते इहना तिन्ना रंगां विच्चों जिवें जग सीर दियां पिछलियां सारियां पीडियां दे लोकां दे जीवन दा कोई पेत उगड़ाया सी ओह पेत जिहनों जग सीर दी आत्मा सिरफ मैसू जून एक जहा पेत परेया चितर जापदा सी जह दी हर लकीर विच पूरियां सदियां दे रंग परे होई सन पर एश चितर दे कसमेले रंगां विच गुवाचे पेत अजेवी पतानी कदों तक पेती रहने सन क्योंके रंग मनोख दी आखनू आज भी वड़ा पुलेखा पास अकन दे समराथ थान दो रंग आपो वेच जदों मिल दे हन ता ओह मनोख दी आखनू ती जे रंग दा पुलेखा पाजान दे हन ठीके के इस तरह जो जे जइन पुलेखा प्रगट ने पुलुदरा पैठ ओह सब करना दो पुलेखा उन दे लेखा em आंदरा देहे जून एक जहा पेत परेया चित्तर जापदा सी जह दी हर लकीर विट पूरिया सदियां दे रांग परेयों सन। ते जो अस दी शकल सी स्रीर, जून, जो अस दी जिन्दगी सी एक पेत परी तस्वीर वांग सी। जे स्वेच खुशी, उदासी, गमी, आध कई रांग परेयों सन। हो देखो बेशक, जेवे उस दे चेहरे ते, कदी मुस्कान सी, कदे उस दी अखा वेच उदासी सी, पर जो अस दी अंदरू नी पावनावां सन, उसनों कोई समझ नहीं सकता सी। ठीके, जे में दस्या गया है, कि जो दो रांग आपस वेच मेल देयान, ता तीसरे रांग दापुल एक खापा आजान देयान। उसे इतना, जो दो रांग सन, उदासी, खुशी जा गमी दे, ओतना सबनू शपश्टो रहे सन, पर जो उस दी अंदर चाल रहा सी, जो उस दी अंदरू नी पावनावा सन, उसनों कोई समझ नहीं सकता सी। ठीके, नेक्स एको बेटा, कोज चेर पिछों, जो दो जगसीर बाहर बंदया में चाके बैठा, ता विचोई, कई जाने, सदारन गलना तोर के, नंदी दा बबान कड़न तक लागे, पर सिद्धा आखन दा किसे दा ही या नही सी। गल तोरन वालया ने, पावे किसे वेले दी, खार कड़न लई गल तोरी सी। पर, जगसीर दे कुने सुबार ने, उहना दी तार, खुंडी कर दिती। ती, एक दो सियानया ने, गलना विच्चों, गल होर पासे पा लई। हुन देखो बेटा, जदो जगसीर इस तरह सोचां सोच रहा सी, ते उस तो बाद वह बाहर आके बंदया मिच बैठ चांदा है। ता उस समय कुछ लोग, जो के उस दिनल, खार खांदे सन, ओ जहियां गलना कार रहे सन, के नंदी दा बबान कड़िया जाना चाहिदा है, उ जगसीर सी, और निग्गे सुबादा मालक सी, उसने किसे दी गल दा कोई मोड ना दिता, ठीके, ते इसे तरह कोज स्याने बंदे सन, उनना ने इस गलनों होर पास से पा दिता, नेक्स देखो बेटा, नंदी दे संसकार पिछों, पेंड वेच जिहनों में पता लग गया, सिर्फ जगसीर ते तरहम सिंग दो में रह गये, तरहम सिंग नों ही जगसीर ने कर जान लई आख्या, पर उस लम्मा हो का पर के जवाब दिता, हुन अपना कर कित्थे है जगसिया, इत्थी हुन दस्या गया है, कि जदों नंदी दा संसकार हो जन दा है, ता उस समे पेंड जिस किसे नों नंदी दी मौत बारे पता लगदा है, ओ जगसीर दे का राके अफसोस कर जान दा है, ठीके, ते जो जगसीर दे आंड़ गवांड यां तीमिया सन ओ वारी वारी नाल सत्थर ते बैठिया रहिया, पर जदों देन शिपन वाला सी, ता उस समे सारे लोग आप आपको अपने करे चले गए, अथे सिर्फ जगसीर ते तरम सेंग ही रह गए, जगसीर ने तरम सेंग नुमी आपने कार जान ली आख्या सी, पर तरम सेंग अगों लम्मा हो का पर के आखदा है, कि होना अपना कार कित्ते है जगसीया, क्यों अपने कार नहीं जाना चान दा सी ठीक है नेक्स देखो बेटा ते फिर बिंदक रोक के ओ इंज बोल लिया जेवे अपना देल उते प्या सारा पार हौडा कर लेना चौदा होवे तैनू ता इकको दरेग है जक्सिया बई तेरा कुछ बढ़ेया नहीं पर जिन्ना दा सब कुछ हैगा कारबार बाल बच्चे जमीन जैदाद ओ तेरे पादा सब सुखी है तू मेरा परा आए तेरे कोल कहदा लुका आए तेरे आली टाली वड़न मगरों ऐसा बखेडा कर्च पयाए सब कुछ शाड़ शड़ा के साधा आंगू वाड़ेच शप्पर हेट जा बैठाए हौने थे इस तो बाद विटा सरथ रम सिंग जेक सीर दे नाल अपना दोख सांजा कर दये अटे उसनुं आँख दा है कि उसनु ते शिर्फ एक दोख है कि उसनु जन बंगेना नी कि उसनु खिया नहीं और पर फिर अपने बारे गाल करता है कि जिनना दा सब कुछ है बाल बच्चे है जमीन चाहिदादा है कारबार है पर की यो सुखियन अते नाल ही ओच जिक सीर नू आखता है के जदों दी उसते खेतना विच लग्गी हो इटाली बड़ी गई है उस समेतों उसते कार विच बहुत कलेश प्या जिस कारण उसने कार जाना बांद कार दिता त ठीके नेक्स देखो बेटा बंदा जक्सिया की सोच दै हो की जान दै खबरे दुनिया बनी पैड़े बंदे आसते है एहो जे लोकानल कटन आसते जक्सिया बंदे दी काठी सातमान लोहे वाले गड़े आरगी नुरोई चाहिदी है किकर दे मुचर आरगी दे ते कान आरग बज्जर आत्मा माड़े बंदे दा इत्थे की माजना माड़े नू ता दुनिया शिलकां दे ओठांगू खंडा दिन्दी है हुन देखो बेटा इत्थे तरम सिंग आपने मांदिया पाम नावा जिक सीर नाल सांचियां कर दे होई आखता है कि माड़े बंदे नू आपनी जिन्दगी बतीत करन ले आपना सरीर सातमान दे बने होई लोहे दे गड़े वांक मजबूत चाहिदा है ते जेवे किक कर दे रोख दी लकड मजबूत उन्दी है उसे तरह ही जिन्दगी वेच आउन वाले दुखाणू सैन कर ले मनुखी देवी मजबूतों नी चाहिदी है ते नेक्स वर्ड आये कान वरगी बजजर आत्मा ठीके हुने ते कान दा अर्थ है लुहार दा हथोड़ा ते बजजर दा अर्थ है सक्त ते जेवे लुहार दा हथोड़ा सक्त उन्द है मजबूत उन्द है उसे तरह इंसान दी आत्मा वेच वी अपनी जिन्दगी वेच और वाले दुखानु बरदास्ट करन दी शक्तियों नी चाहिए दी है क्योंकि इस दुनिया मेंच जो माड़ा बंदां दा है उसनु लोग टेच समझ दे हन नेक्स लाइन आई बेटा माडे नू ता दुनिया शिलकां दे ओठांगू खंडाद दी है तिजे में शिलके नू थोड़ मारो ता इदर उदर खिलर जान दे हन ठीके उसे तरह ही इस संसार विच तकड़े बंदे दा माडे बंदे ते जोर चालदा है ठीके नेक्स देखो बेटा तरम सिंग एकदम चोपो गया पर एक बेंद मगरों उबढ़ वाहा बोलिया जक्सिया मो बिना कादी दुन जमीन जायदा ता बंदे दे हाथ थान दी मैल उन दी है जदो बंदा मैली चटन लगपे फिर तरेग ऐसी जून दे हुन इत्थी बेटा तरेगदा अर्थ है लाहनत ठीके हुन देखो बेटा इस तो बात तरम सिंग पहला ता गल्ला कार दे एकदम चोपो जन दे पर फिर उपड़वाई बोलना शुरू कर देंदा है ते जगसीर नू आखदा है कि आज कल लोकां वेच बो प्यार दी पावना खतम उन दी जा रही है सिर्फ जमीन जायदा जो है उसनू पैल दित्ती जान दी है ते एहो जी जमीन जायदा दनू की करना जो दो बंदियां दे आप जमीन जायदाद है जो एपैसा है इनसान दे हथान दी मैल है ते जेकर इनसान रिष्टियां दी बजाए इस पैसे नू इस जमीन जायदाद नू पहल देनी शुरू कर देवे तह अजही जून ते अजही जिन्दगी ते लाहनत है ठीके उन इस तो बात बेटा आसी पेज नंबर 83 दी रीडिंग शुरू करनी है सब तो पहला सी पेज नंबर 83 दे ओखे शब्दा देर्थ डिसकस करांगे फर्स्ट वर्ड है गुमसुम चुप चाप नेक्स वर्ड है चेत बड़ा हौला होया मन हलका हो जाना ठीके फोल अस्थियां असान नहीं करदा एहसान नहीं अखां वहतुरियां अखां पाराईयां पुब्भी रोन लग पया पुब्भी रोना उची उची रोना ठीके इस तो बात बेटा 83 पेज दी रीडिंग है तरम सिंग फेर चोप कर गया ते बेंदक मगरों उस एक लम्मा होका पारके हे वाहे गुरू आक्या ते चोप करके क मुच्चर वर्गी दे ते कान वर्गी आत्मा बारे ओं मुढ मुढ ख्याल दा रहा पर अजहियां देहां ते आत्मावा वाले बंदेयां दे मुहांदरे फेर वी ओधियां अखां अग्गे साफ ना उगडे हुन देखो बेटा एसे तना तरम सिंग गल्ला करदे करदे फिर चोप जान दा है ते इस तो बाद ओं लम्मा होका परके हे वाहे गुरू आक्दा है ते अपने कार्णू चला जान दा है ओस समेच जिकसीर चोप जाप जो तरम सिंग ने गल्ला आखियां सन उनना बारे हो चता है पर उस्तियां अक्खा अगे मुच्चरवर्गी दे कानवर्गी आत्मा अजहे बंदेयां दी शकल प्रगट नहीं उन्दी ठीके नेक्स देखो सोते हो एत तरम सिंग रोटी खाके ते जिकसीर वास्ते दो रोटियां लायके मोडाया वड़ी रात ताई ओ दो में गल्ला कारदे रहे तरम सिंग ने पंते ते ओधी मादियां सारियां गल्ला जिकसीर नू दास्तियां ते अधी रात वेले जदों ओ सुते ता तरम सिंग दा चित बड़ा हौला होया सी जिकसीर पामे तरम सिंग नाल पहले दिनों बड़ा मो कारदा सी पर आज उनू तरम सि सौंवी गया सी जिक्सीर अजे जागदा प्या उससे बारे सोची जानदा सी ठीक है हुँ नेक्स देखो इते दस्या गया है के जदों तरम सिंग सोते होए रोटी खा के अपने कार्ट वापस आंदा है ता उस समय उह जिक्सीर लई भी दो रोटियां लेके आंदा है इस तरह दो में काफी रात तक गल्ला कारदे रहने हैं उस समय तरम सिंग जिक्सीर नू अपने वड़े पुत्तर पंते अत्य अपनी पतनी तन्नों दियां सारी गल्लां दास दिन्दा है ता उस समय तरम सिंग नू आपना मान बड़ा हौला होया मैसू सुन्दा है दुज्जे पास जो जग्सीर सी ओ बेशक पहले देन तो ही तरम सिंग नों बड़ा प्यार करदा सी उस दी बहुत इज़्जत करदा सी पर आज यो तरम सिंग देनाल होर हमदर्दी होन लग पई सी ति जदो तरम सिंग सौ जान दा है ता उस समय वी जग्सीर सिर्फ तरम सिंग बारे ही ते फिर सारी रसम पूरी करके जिक्सीर नू कहा किसे गालदा फिकर ना करीं मेरा वी होन चेत हल्या खड़ा है जो कोले है सब पोन खाते लगजे ता खबरे जनम सफला होई जाए तुम हार दुआर जा फिर आपा मरने दी सला करांगे पैसे टके दा कोई फिकर ना करीं आले ह हाले एनने को ले जा ते तरम सिंग ने जदों दसां दसां दे पांच नोट कड़के जिक्सीर नू फड़ाए ओ तो हाथ अगाना कीता गया फड़ ले तरम सिंग ने ओधा हाथ फड़के नोट ओधी मुठी विच फड़ा देया आख्या मैं कोई तेरे ते असान नहीं करद ओह मेरी भी तरम दी मां आजी ते तु तरमदा प्राए हैं हो और ता मेरा असा दुनिया च है काउण होन ते नाली तरम सिंग दी अख़्ा वै तुरिया मैं तेरा देना किते किते देऊं बाई जग सीर्तों जदों आपना आप ना सांब्या गया ताहु तरम सिंग दे गाल मुक्कन विच नहीं सी आउंदा जेमें सारी उमर दी एकठी होई पीड ओह आज जी तोणा चाउंदा सी हुन देखो बेटा इत्थे तस्या गया है के तीसरे दिन तरम सिंग ने खोद जिक्सीर दे नाल जाके नंदी दे फोल चुगाए ते फिर सारी रसम पूरी किती ते ना नोट काड़के फुड़ाउंदा है पहला जिक्सीर अपना हाथ अग्गे नहीं करदा पर फिर तरम सिंग उस्ते नाथ हम दर्दी जताउंदे आखदा है के नंदी उस्ती तरम दी मां सी ते जिक्सीर उस्ता तरम दा प्राए ते उनना तो इलावा हो नोस्ता इस दुनिया विच कोई नहीं है अते एहे आखदया ही तरम सिंग दिया अख़ा मी पाराईया ठीके उस्तो बाद जिक्सीर कोलो मी आपना आप नहीं सांबया जान्दा अते हो तरम सिंग दे गाल लाग के उच्ची उच्ची रोन लाग पेंदा है जेवे के अपनी सारे उमर दे एक अठ तुसी रीड करना है ठीक है ओके बेटा थेंक्यू